hello everyone welcome to magnet brains एक ऐसा platform जो कि आपके लिए कर आता है quality content वो भी बिना किसी paid subscription के जी हां magnet brains पी आपको मिलती है quality education 100% free जब आप हमारे वीडियोस वेरियस प्लाटफॉर्म से देखते हैं जो कि YouTube हो गया हमारे official website magnet brains.com या फिर हमारा application तो आप से किसी भी टाइब का coupon code नहीं मांगा जाएगा कोई भी टाइब का subscription amount नहीं मांगा जाएगा 100% free education dedicatedly magnet brains आपके लेकर आता है और इसी dedication का आप लोग ने हमको फल दिया है with 8 million subscribers जी हां हमने 8 million का मार्क जो है वो सब्सक्राइब कर दिया है a very big thank you to all the students who have been with us यही हमाले motivation है आप के लिए विरिए सब्सक्राइब कर रहा है इन फॉर्म्स तो यह फॉर्म्स क्या-क्या है एक तो आपकी e-books हैं और साथ-साथ में physical books हैं अगर आप चाहते हैं कि यह content जो है वो आप तक पहुंचे तो कुछ नहीं है description में link परे लिंक पे click करिए अपने preferences बरिए अपने contact information बरिए submit करिए and our team will get back to you तो इस books में आपको apart from reading material या apart from your notes आपको क्या मिलते हैं तो आप कुछ multiple questions मिलेंगे आपको कुछ exercise के लिए आपके practice के लिए questions दिये जाएंगे और कुछ previous year questions भी उसमें include करे जाएंगे तो इस वीडियो में मैं आपसे दुबारा वीडियो में आपका दुबारा स्वागत करता हूं जो कि है long answer type question जी हां long answer type question जो है maximum marks carry करते हैं एक particular question paper में तो 4-5 के बीच में आप क्या कर सकते हैं अगर आप बहुत बड़ा paper है hundred marks का paper है तो 4-5 के बीच में आप क्या कर सकते हैं इन 5 markers question को expect कर सकते हैं जी हां that means almost 22-25 percent का portion जो है वह इस तो इस लॉंग आंसर टाइप को और थोड़ा सा करते हैं थोड़ा सा इसका ऑपरेशन करते हैं देखते हैं कैसे करना है क्या करना है तो देखिए पहले भी मैं डिसकस करी चुका हूं बढ़ एक बास तिल उन लोगों के लिए जो पहली बार हम से जोड़ रहे हैं तो फाइव होता है फाइव मार्क्स और इनको हमको करना पड़ेगा हंडर्ड वोड्स में जी हां बिलकुल हंडर्ड वोड्स हैं आप बिलकुल घबराईए मत इस हंडर्ड को हम एट्टी बनाएंगे ठीक है देखो गिनते बिलकुल मत बैठना कि हमने एक दो तीन चार पांच चैसे कर होगे तो यह एक पेज़ बना बहुत ही आसान है कुछ नहीं करना देखो सबसे पहले तो समझो एक आंसर के तीन कॉंपोनेंट होता है एक होता इंट्रोडक्शन ठीक है इंट्रोडक्शन की जब मैं बात करता हूं तो यह क्या होता ही डेफिनेशन होती है किसके बारे में आपके की वर्ड के बारे में ठीक है जो आपको कहां से मिलेगा question में से मिलेगा ठीक है यह keyword वो होता है जिसके आगर जिस चीज को हटा दिया जाए उस question में से तो question का कोई sense नहीं बनेगा कोई मतलब नहीं बनेगा यह मतलब क्या होता है यह most important part होता है particular question का तो उसी को हमको क्या करना है यहां पर introduction में explain करते जाना है क्या करना है उसको थोड़ा explain करना explain किस फॉर्म में करेंगे उसको define करके कैसे उसको define करके और यह definition हमारी कम सकम कित्ति लेने की 20 से 30 words के बीच में आ जानी चाहिए ठीक है फिर हम jump on करेंगे एक connecting line पर यह connecting line क्या रहेगी अगें 10 words के आसपास रहेगी that means एक line की रहेगी ठीक है जो की आपके introduction और आप जो next component आने वाला है body उसको क्या करेगी connect करेगी ठीक है क्या करेगी यह connect करेगी अब body क्या होती है body वो होगा वो component of the question हो जाएगा जो आपसे पूछा गया आपसे features पूछे गए हैं आपसे effect पूछे गए हैं आपसे कुछ importance पूछी गई है आपसे यह पूछा की क्यूं है मतलब www या एच जो questions होते जिनके end पर आपको क्या मिलता है question mark मिलता है वो टाइप की चीज़े जो है वो वह अब आप पर क्या करोगे आप attempt करोगे body की बात करते हैं तो body में चार से पांच dimensions आपको देने हैं और limit रहेगी कितनी आपकी 40 से 50 वर्ड तो इस बीस में हमको क्या करना है body को खतम करना है और finally हम अपना चौता component देंगे conclusion conclusion में क्या देना है अगर हिस्ट्री यह तो नेक्स्ट इवेंट पर जा जाना है conclusion में अगर civics में है तो उसके basic body या basic format की हमको long answer कैसे attempt करना है किन किन चीज़ों पर हमको ध्यान देना है ठीक है सबसे पहले बात करी थी अपने किसकी आपके introduction के बारे में फिर connecting line आ जाएगी फिर body आ जाएगी और finally conclusion आ जाएगा ठीक है आप देखो इसके बाद देखो लिखना कैसे है यह आपका for instance page है ठीक है यहां से आप introduction चालू करोगे कितने दो fingers का gap छोड़ोगे margin से और उसके बाद आप क्या चलू करोगे अपना introduction चालू करोगे ठीक है तो तीन लाइन में आपका introduction आया फिर उसके बाद एक connecting line आई ठीक है फिर यहां से body चालू हो गई अब देखो body में क्या होगा जो points आप लिखने जा रहे हो अगेन उसमें से क्या करो कुछ keywords चार्ट हो और उन keywords को लिखो एज़साभ हेडिंग सब हेडिंग लिखने के बाद उसके नीचे के point लिख दो ठीक है अगेन ठीक है और final end में conclusion आ जाएगा तो कुछ नहीं करना इसी चीज़ को क्या करना है आपको एक flow chart के form में present कर देना है यह आपने introduction चालू करा connecting line आई ठीक है फिर यहां पे flow chart एक दो तीन चार यह पांच अब देखो आपके पास क्या है चोड़े में space कम है क्योंकि आपको इस तिनी space में 5.2 तो आप क्या करोगे कम-कम लिखके at least same point को जिसमें आपके सिर्फ 10 वर्ड या 15 वर्ड आ रहे हैं वो आपके length में cover हो जाएंगे तो ऐसी क्या करना है बाकी points को भी लिख देना है कुछ जाधा होंगे कुछ कम होंगे को कोई फरक नहीं पड़ता बाकी की space तो खाली ही जा रही है कोई दिक्कत नहीं है सिर्फा यहां एक लाइन चुड़ो conclusion लिखो और attempt करो answer को quite easily जी हां हमको कटई हडवर्ट नहीं लिखना है हमको वसे दिखाना है कि हां हमने एक page फिल करा है और हम आपके 5 marks के हगदार है अब यह 5 marks मिलेंगे कैसे तो यह 5 marks मिलेंगे आपके content के basis पे जी हां quality content अगर आप रखोगे हमारे जैसे तो आपको 5 मिलेंगे कहीं से कहीं तक कोई कटने का सवाल नहीं है तो चलिए कुछ questions देखते हैं आपके long answer type के जो कि आपके practice के लिए रहेंगे सबसे पहले question आपके सामने आता है हाव इस government formed in a democracy democracy में government कैसे बनती है तो हमको सबसे पहले government procedure बताना है election बताना है election के बाद ओद बतानी है ओद के बाद members आएंगे members अपने form करेंगे government को और finally government क्या करेगी आपका काम चालू कर देगी ठीक है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे in a democracy government is formed after election ठीक है आगया आगया members of parliament to get the political party in which the majority of these MPs from the government since there are 543 seats in Lok Sabha a party must secure at least half that is 272 seats in parliament to form government sometimes no single party मतला हमने यहां क्या दे दिया यहां पर हमने आक्स वो दे दिया कोवलेशन government का उसका भी aspect हमने क्या कर दिया input कर दिया to win 272 seats on its own and get majority to form the government in such situation two or more political parties with similar concerns joined together to form get majority and form a coalition government इसको क्या करना है आपको point wise इसको छाटना है इसमें सापको keywords highlight करने है और finally क्या करना एक proper answer frame करना है बेटा जब तक practice नहीं करोगे तब तक यह जो answer writing का art है इसमें perfection के पास तक नहीं आपाऊगे तो please मैं आपको content दिया है एक बहुत ही raw form में दिया है तो जब तक आप खुद इसको लिख के practice नहीं करोगे तब तक आप क्या कर सकतो answer writing वो hundred word का जो mark है इसको अचीव करने में बहुत problem आएगी इसलिए raw content आपके सामने है यहां पर आपको introduction में क्या करना है democracy को आप चाहो तो define कर सकतो introduction के form पे क्योंकि आगर मैं बात कर दूं हाव ऐसे government form यह की democracy यहां से हटा दू तो हो जाए government form अब भाई government तो किसमें भी form हो सकती मुनार्की मे भी हो सकती है democracy ज़रूरी नहीं है true democracy false democracy कई सारी चीज़ है तो democracy क्या हो गया आपका यह keyword हो गया इसको क्या करोगे आप इसकी definition जो है यह दे दोगे किसमें introduction में ठीक है introduction में देने के बाद फिर चाहो तो आप यहां से यह connecting line आ जाएगी आपकी क्या inner democracy government is formed after elections उसके बाद point wise चालू कर दो और end में आप coalition government दे दो भाई यह भी एक टाइप का क्या है democratic ही है but it is also a form of government और it is also a type through which government can be formed in a democracy understood चलो with reference to British rule in India explain why it is important that people should decide ठीक है तो हमको क्या रेना है हमको British rule context में लेना है और यह बताना है कि लोग क्यों decide करें तो इसमें हमको comparative study पूछी गई है साथ साथ में एक ही answer में हम दो aspect को लेके चलेंगे पहला British rule बताएंगे कि British rule में क्या था और उसके बाद हमने यह क्यों दिया कि भाई जो decision है ठीक है तो people should decide यह क्यों जरूरी पढ़ जाता है चलिया answer देखते है during British rule the people of India were made to obey laws and they had no rule in making of people did not agree with the decision imposed on them and lived in fear of British government as they fought for independence they wished they were inspired by the ideas of freedom equality in participation they wanted to have a say in the government and its decision making with independence from British rule it was now up to the people of India to testify their destiny it is important to let the people decide because of the actions and decision of the government affect the country people of the country directly they have every right in decision making matters which affect them तो यह क्या हो जाएगा यह वाला पार्ट आजाएगा किसमें आपके conclusion में ठीक है और उपसे point आपको यहां से extract करने है ठीक है यह हो जाएगा आपका क्या पूरा-पूरा answer तो यह थे आपके सामने कुछ examples long answer type questions के please practice करते रहेगा आपके textbook में से निकालिए question कहीं से extra question आपको मिल पा रहे हैं वहां से लीजिए हमारी e-books है जो books है उसमें से आपको extra questions मिल जाएंगे practice के लिए तो इसी इसके साथ माइड़ी कंटेंट various courses में जी हां यहां पर आपको kindergarten से लेके class 12 तक extensive courses मिलते हैं English medium और Hindi medium में में साथ-साथ कुछ CBS related competitive exams भी आपको यहां पर क्याद मिलते हैं इनके courses मिल जाते हैं आप हमारी वीडियो देख सकते various platforms पे जो की YouTube हमारी official website और हमारे application पर अविलेबल है इन धेर सारा प्यार दें धेर सारा लाइक दे शेर करें अपने दोस्तों की बीच में पीर्स के बीच में बने रही हैं हमारे अपने social media hangouts पे जो की है Instagram, Telegram, Twitter और आपके Facebook पे thank you so much for watching this video